Hello friends, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, अगर आप दो मंजिल मकान बना रहे हैं तो उसमें आपको फाउंडेशन का और Column का सही Size क्या रखना चाहिए, साथ ही दोस्तों आपको उसमें सरिया क्या देनी चाहिए। तो ये सारी बातें इस वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाला हूँ, सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखना। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप दो मंजिल मकान बना रहे हैं तो उसमें आपको Column का Size नौ बाय बारह इंची का कम से कम रखना चाहिए। ये Size आपके लिए ठीक रहेगा दो मंजिल के लिए। और बात करें फाउंडेशन के Size की, तो फाउंडेशन का Size आप दोस्तों चार बाय चार बाय चार का रख सकते हैं, मतलब चार फीट लंबाई और चौड़ाई और चार फीट उसकी गहराई। ये Size भी फाउंडेशन का बहुत ही ज़्यादा ठीक है अगर आपकी सारी चीज़ें नॉर्मल है, जैसे मिट्टी वगैरह सब चीज़ें। अब बात करते हैं दोस्तों कि अगर फाउंडेशन के बारे में आपको और डीपली तरीके से जानना है तो कुछ ही दिन पहले मैंने वीडियो डाली थी फाउंडेशन के ऊपर, तो वहाँ पे आप उसको जाकर देख सकते हैं, जो कि अगर वो सारी बातें आप अपने फाउंडेशन में अप्लाई करते हैं तो कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ठीक है और आप अपने घर की फाउंडेशन को मजबूत बना सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों Column में सरिये की। तो अगर आप बारह एम एम की सरिया देते हैं, जो कि एक कम से कम आपको बारह एम एम की सरिया देनी ही देनी होती है, और Column का Size आपने नौ बाय बारह का रखा है, तो बारह एम एम की यानी कि चार सूत की सरिया दे रहे हैं तो आपको छः देनी ही देनी है, मतलब छः सरिया आप दें उसमें चार सूत की। ठीक है, और अगर इसको दूसरे तरीके से भी आप सरिया दे सकते हैं Column में, जिसमें आप सोलह एम एम की सरिया चार दे सकते हैं और दो आप बारह एम एम की सरिया दे सकते हैं, तो ये भी आपका ठीक रहेगा। तो दोनों ही तरीके से आप सरिया रख सकते हैं, जिसमें चाहे आप बारह एम एम की सरिया छः रख सकते हैं या आप सोलह की चार रख सकते हैं और दो बारह की रख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों जो रिंग होता है हमारा, छल्ले होते हैं, उनको आठ आठ एम एम की जो सरिया आती है यानी कि ढाई सूत की, और दूरी उनकी छः एम एम आप रख सकते हैं। ठीक है, अब ध्यान रखें जब छल्ले आप बनाएं तो उसके जो एंगल वो होते हैं, हुक होते हैं, उसको अच्छे तरीके से बैंड करें ताकि वो अच्छे से पकड़ कर सके, जो कि हमारा रहेगा एक सौ पैंतीस डिग्री पे। तो दोस्तों ये तो हो गया Column का Size, सरिया, फाउंडेशन। अब दोस्तों मैं आपको एक नोट करने वाली बातें बता देता हूँ, इसमें भी आपको ध्यान रखना है। अगर आप नया नया मकान बना ही रहे हैं तो आप ध्यान रखिए Column to Column जो दूरी है वो बारह फीट से ज़्यादा ना रखें, जो कि बहुत ही ज़्यादा ठीक है। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई हैं। इनकेस अगर कोई डाउट है तो आप भी कमेंट में टाइप कर देना या आप मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर देना। उससे पहले दोस्तों आपको बता दूं, मैंने जो अभी मैंने वीडियो के जिक्र किया था फाउंडेशन से रिलेटेड, तो उसको आपको जरूर देखें, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि घर का मेन चीज़ जो होती है वो होती है फाउंडेशन। अगर आप उसी में कोई कमियाँ कर देते हैं तो वो दोस्तों कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा नुकसान देने वाली है। तो वीडियो अच्छी वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें दोस्तों, और thanks for watching video. मिलते हैं आपके नेक्स्ट वीडियो पर।